हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी की। तो सीयूईटी के लिए डीयू यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी ने कुछ अपना एडमिशन का शेड्यूल में चेंज किया हुआ है, एक्सटेंड हो गई है कुछ डेटेस, उसके लिए आपके लिए ये सबसे पहले खबर हम यहाँ देने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, मैं भी शेयर कर देना ताकि उन तक भी ये खबर पहुंच जाए। और भाई चलिए देख लेते हैं क्या क्या बात हुई है। सीसेस यानी कि आप समझ पा रहे होंगे कॉमन सीट अलोकेशन है यहां पर सिस्टम, ठीक है ना। तो उसके लिए यहां पर क्या हो गया है कि सीटें जो हैं वो सीसेस के एलोकेशन की एडमिशन प्रोसेस जो है वो चेंज कर दिया है डीयू ने, चेंज इन द सेंस थोड़ा सा उसको बढ़ा दिया है। सबसे पहली चीज क्या है कि फेज फर्स्ट और फेज सेकंड का जो सीट अलॉटमेंट होना है, है ना, तो उसके लिए क्या किया है इन्होंने, एक्सटेंशन किया हुआ है। फेज फर्स्ट के लिए अप्लाई करने के लिए कॉमन सीट एलोकेशन सिस्टम में आपको चार बज के उनसठ मिनट शाम के, है ना, यानी पांच बजे से एक मिनट पहले तक बुधवार को <clears throat> अक्टूबर 2012 ये डेट है, तब तक आप क्या कर सकते हो, सीट एलोकेशन के लिए काम कर सकते हो। फेज टू प्रेफरेंस की फिलिंग करना है हमें, जो सीट प्रेफरेंस फिलिंग करना है उस प्रोग्राम में भी सीसेस में क्या कर दिया है इन्होंने, सेम डेट को एक्सटेंड कर दिया है, जो पुरानी थी उससे हटा के आगे। अब अगर आप चाहें तो करेक्शन करना चाहें इसको करने में, मान लीजिए 12 तारीख को चार बज के उनसठ मिनट तक आपने केवल सीट सिस्टम में क्या कर दिया, सीट एलोकेशन कर दिया, कुछ गड़बड़ सी लगी तो आप उसमें करेक्ट कर सकते हैं। कब तक कर सकते हैं, 5 तारीख को, यानी 5 बजे, ये 12 तारीख को ही, 11 तारीख को ट्यूसडे को 5 बजे से लेके शाम के पांच से चार बज के उनसठ मिनट, शाम के 5 बजे से एक मिनट पहले तक 13 तारीख तक की ये डेट करेक्शन विंडो के लिए खुली है, ठीक है। अगर कुछ गलती हो गई है तो उसको आप सुधार सकते हो। उसके बाद ऑटो लॉक प्रेफरेंसेस की अगर बात करी जाए तो 5 बजे 13 तारीख को ऑटो लॉक हो जाएगी, फिर सारी की सारी चीजें याद रखिएगा। अगर आपने करेक्शन नहीं करा, जो आपने पहले प्रेफरेंस करी हुई थी वो आपकी क्या हो जाएगी, लॉक हो जाएगी। और 13 तारीख को 5 बजे जैसे चार उनसठ का समय खत्म, लॉक हो जाएगी। उसके बाद फिर क्या हो जाएगा, यहाँ पे, यहां अगर हम बात करें तो <clears throat> ये आपकी स्टिमुलेटेड लिस्ट डिक्लेयर करी जाएगी, किसके द्वारा, डीयू के द्वारा। स्टिमुलेटेड लिस्ट कैसी है भाई, यहां पर डिक्लेरेशन ऑफ स्टिमुलेटेड लिस्ट जो आपकी है वो 5 तारीख को, 5 बजे 14 तारीख को अक्टूबर में डिक्लेयर कर दी जाएगी। क्या, परसों नरसों 3 दिन बाद ही ये डेट है, याद रखिएगा, है ना। फिर आपको प्रेफरेंस चेंज करना है अगर, तो उसके लिए विंडो खुलेगी आपकी अगेन 5 बजे 14 तारीख को ही, और वो 16 तारीख तक की शाम के 5 बजे से 1 मिनट पहले चार बज के उनसठ मिनट तक के लिए खुली रहेगी करेक्शन विंडो चेंज करने के लिए, याद रखिएगा। उसके बाद फिर फर्स्ट राउंड का है आपका सीसेस एलोकेशन और एडमिशन की प्रोसेस जो है, उसमें डिक्लेरेशन ऑफ अलॉटमेंट जो है, एलोकेशन जो है सीटों का, उसकी लिस्ट डिक्लेयर करी जाएगी शाम के 5 बजे अक्टूबर 18 को, ठीक है ना भाई, 18 तारीख को ये डिक्लेयर करी जाएगी। और आपको क्या करना है, एक्सेप्ट करना है, जो एलोकेटेड सीट है उसको एक्सेप्ट करने का समय आपको सुबह 10 बजे से लेके कितनी, 19 अक्टूबर को सुबह 10 बजे से लेके चार बज के उनसठ मिनट तक, कब तक की बात है, 21 अक्टूबर तक ये आप एक्सेप्ट करने के लिए इन्होंने विंडो दी हुई है। उसके बाद फिर आपको कॉलेज को वेरीफाई करना है, अप्रूव करना है ऑनलाइन एप्लीकेशन को। उसके लिए सुबह 10 बजे से वही 19 तारीख को स्टार्ट हो जाएगा ये, और शाम के 5 बजे तक 22 तारीख तक के लिए ये डेट खुली है। आपको अप्रूव करना है ऑनलाइन एप्लीकेशन को और सारी चीजों को वेरीफाई भी करना है, ठीक है भाई। लास्ट डेट पेमेंट करने की जो है एडमिशन फी की वो बताई है चार बज के उनसठ मिनट शाम को मंडे तक। मंडे कब? 24 अक्टूबर। 24 अक्टूबर को याद रखिएगा, दिवाली के आस पड़ोस में ही है 24 तारीख। 24 को दिवाली पड़ रही है ना, 24 या 25 को, ठीक है। सो ये भूलना नहीं है, ये फर्स्ट राउंड हो जाएगा, फर्स्ट फेज हो जाएगा। इसके बाद इन्होंने फिर सेकंड फेज की भी बात यहां पे करी हुई है, याद रखिएगा। यहां इन्होंने बताया है, क्या बताया है इन्हें बताया है कि भैया जो बची रहेंगी सीटें, भाई बहुत सारे बच्चे जो है एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ऑब्वियसली बात है, उनको जो सीट प्रेफरेंस मिला हुआ है उसको नहीं एक्सेप्ट करेंगे तो कुछ सीटें खाली रह जाएंगी। अब सीटें खाली रह जाएंगी तो वेकेंट सीट जो रहेंगी उसको बताएंगे कब, 25 तारीख को शाम को 5 बजे। 25 तारीख को शाम को 5 बजे ये लिस्ट जारी होगी कि कितनी सीटें खाली हैं। अगर भाई आपकी सीटें खाली रहेंगी उनकी तो फिर क्या होगा, विंडो फिर से क्या हो जाएगा, हायर प्रेफरेंस के लिए रीऑर्डर स्टार्ट हो जाएगा विंडो का। ये शाम को 5 बजे 25 तारीख से 27 अक्टूबर तक चार बज के उनसठ मिनट शाम तक के लिए ये खुली रहेगी विंडो। फिर इसके बाद सेकंड सीसेस एलोकेशन लिस्ट क्या करी जाएगी, डिक्लेयर करी जाएगी। फिर वो कब करी जाएगी, 30 अक्टूबर को शाम को 5 बजे संडे को करी जाएगी। उसके बाद फिर कैंडिडेट जिनको मिली है सीटें तो उनको क्या करना है, एक्सेप्ट करना है अपनी एलोकेटेड सीटें। और वो टाइम दिया है इन्होंने सुबह 10 बजे का, सुबह 10 बजे 31 अक्टूबर से लेके नवंबर 1 तक शाम के चार बज के उनसठ मिनट तक ये आपको एक्सेप्ट करने का इन्होंने टाइम दिया हुआ है। एक्सेप्ट करने के बाद आप उसको वेरीफाई और अप्रूव करेंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन को। ये सुबह 10 बजे 31 अक्टूबर से 2 नवंबर शाम के 5 बजे तक के लिए टाइम दिया है। फिर भैया आपने एक्सेप्ट कर ली तो पेमेंट वगैरह भी करनी है, तो लास्ट डेट ऑनलाइन पेमेंट की क्या है यहाँ पे, चार बज के उनसठ मिनट शाम को 3 नवंबर के दिन, ठीक है ना भाई, 3 नवंबर चार बज के उनसठ मिनट तक ये आपको फीस सबमिट करना है सेकेंड एलोकेशन। फिर उसके बाद अगर बच गई सीटें तो थर्ड राउंड की बात होगी, वेकेंट सीटें बताएंगे, फिर उसकी लिस्ट जारी होगी। फिर थर्ड राउंड में भी आप अगर बच गई तो साफ सुथरे तौर पर यहां पर इन्होंने लिखा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे, इसमें लिखा है कि भाई आपकी <clears throat> जो प्रेफरेंस है अगर बच गई है ना, विंडो रीऑर्डर हायर प्रेफरेंस के लिए फिर खुलेगी सुबह 10 बजे 5 नवंबर से लेके चार बज के उनसठ मिनट नवंबर 7 तक। फिर भैया ये सीसेस एलोकेशन लिस्ट बताएंगे तीसरे नंबर की कि किन बच्चों को क्या क्या सीट अलॉट हुई हैं, 5 बजे बताएंगे 10 नवंबर को। और उसके बाद फिर बच्चे जिनको मिली है सीटें उनको एक्सेप्ट करने का है। ये कब की बात है, सुबह 10 बजे फ्राइडे यानी 11 नवंबर से 13 नवंबर के शाम के चार बज के उनसठ मिनट तक ये आपको एक्सेप्ट करने के लिए इन्होंने विंडो दी हुई है। फिर भैया कॉलेज को वेरीफाई करना है, अप्रूव करना है ऑनलाइन एप्लीकेशन को, उसके लिए आपको नवंबर 11 सुबह 10 बजे से लेके 14 नवंबर बाल दिवस के दिन शाम 5 बजे तक का समय यहाँ पे दिया हुआ है। और फिर पेमेंट करना होगा अगर आप एक्सेप्ट कर लेते हैं तो उसकी लास्ट डेट क्या है, 15 नवंबर चार बज के उनसठ मिनट तक की।
बढ़िया, ठीक है ना। इसके बाद क्या बचा है, अब क्या होगा, अब ये हो गया तो भाई इधर पे फर्स्ट स्पॉट राउंड भी होगा, यहाँ पे इन्होंने बताया स्पॉट अगर बच गई इसके बाद सीटें तो first spot allocation round start हो जाएगा वेकेंट सीट के लिए, जो 17 नवंबर को 5 बजे स्टार्ट होगा। और कैंडिडेट को यहाँ पे अप्लाई करना होगा पहले स्पॉट एलोकेशन राउंड में, जो कि डेट बताई हुई है 18 नवंबर सुबह 10 से लेके 19 नवंबर चार बज के उनसठ मिनट शाम तक के, ठीक है। फिर आपके फर्स्ट स्पॉट एलोकेशन लिस्ट जो है वो डिक्लेयर करी जाएगी 5 बजे 22 नवंबर को, और उसके बाद बच्चे जिनको मिली है सीटें उनको एक्सेप्ट करना है एलोकेटेड सीटों को, उसके लिए डेट दी हुई है 23 नवंबर सुबह 10 बजे से 24 नवंबर शाम के चार बज के उनसठ मिनट तक। फिर भाई वही वेरीफाई करना है, अप्रूव करना है ऑनलाइन एप्लीकेशन को बच्चों को, जिसके लिए टाइम दिया है इन्होंने 23 नवंबर सुबह 10 से 25 नवंबर शाम के 5 बजे तक। और फाइनली आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है एडमिशन जो आप ले रहे हैं, एडमिशन फी वगैरह, इसकी लास्ट डेट है 26 नवंबर चार बज के उनसठ मिनट शाम तक की। और यहाँ पे साफ साफ सरल शब्दों में यहाँ पे लिखा हुआ है, देख लो जरा एक बार, ये देखो लास्ट में ये देख पा रहे होंगे आप, तो यहाँ पे लिखा है कि भैया द यूनिवर्सिटी में अनाउंस मोर स्पॉट राउंड। अगर ये स्पॉट राउंड के बाद भी सीटें खाली रह गई तो भैया मोर और भी दूसरा तीसरा राउंड भी स्पॉट राउंड आपका अवेलेबिलिटी के हिसाब से अगर सीट खाली रही तो की जाएगी। बाकी के लिए आपको वेबसाइट पर रेफर करने को कहा है कि admission dot E O O D dot A C dot I N, इस पर जाइए, इसमें ई सी ए स्पोर्ट और अदर जो फैसिलिटी है एलोकेशंस की सुप्रीमेसी के बेसिस पर यहां पर क्या होगी, आपको सीट अलॉट कर दी जाएगी। तो ये पूरी की पूरी खबर थी कि डीयू ने अपने सीट एलोकेशन की डेट को एक्सटेंड कर दिया है, ये आपको पता होना चाहिए। बहुत सारे बच्चों ने नहीं फिल कर पाया था, हमने एक वीडियो बनाया भी था कि 2 लाख बच्चों ने क्या है, 6 लाख बच्चों ने तो प्रेफरेंस दी थी, 2 लाख बच्चों ने रजिस्टर किया था और सीट एलोकेशन जो है वो 1 लाख बच्चों ने किया था। अब 1 लाख बच्चों ने किया था तो 2 लाख में से 1 लाख तो खाली थी सीट डायरेक्टली, है ना, इतने बच्चों ने करा ही नहीं था। तो इसके लिए ये डेट बढ़ाई गई है डीयू की। तो भैया आइए पहले पाइए, समझ पा रहे हैं ना, तो ये आप कर लीजिए, दोस्तों तक शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी भला हो जाए, आपका तो भला हो ही, और क्या, दोस्त आपके साथ में ड्यू में रहेंगे तो क्या ही खराब है, ठीक है। तो चलिए ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहना आपको हमारे चैनल पर, और वीडियो को शेयर जरूर करिए दोस्तों में, चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि आपको हर एक छोटी बड़ी खबर जो है सीयूईटी की यही सबसे पहले मिल पाए। तो अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.